नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप लोगों के लिए खुशखबरी है। आप में से कई सारे लोगों ने UPSSSC STENOGRAPHER भर्ती के बारे में पूछा था कि कब आ रही है, कैसे क्या आएंगी। तो आप लोगों को बता दें कि अब स्टेनोग्राफर भर्ती का विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिल जाएगा UPSSSC द्वारा। इस साल का ये सबसे पहला विज्ञापन होने की संभावना है। और ये जो UPSSSC STENOGRAPHER की भर्ती आएंगी दोस्तों, ये अभी तक की UPSSSC द्वारा कराई गई स्टेनोग्राफर की सबसे बड़ी भर्ती होगी, चूँकि इसमें रिकॉर्ड पदों पर भर्ती होने जा रही है। एक जो है अनुमान के मुताबिक 800 से 900 पदों पर आपकी भर्ती होंगी जो है, और बहुत ही महत्वपूर्ण विभाग इनमें शामिल हैं जिनकी, जिनमें आपका, जिनमें आपका स्टेनोग्राफर के पदों पर भर्तियां की जाने वाली हैं। इसकी बात कर लेते हैं, इसकी योग्यता कैसे क्या रहेगी। फॉर्म भरने की लास्ट डेट तक आपके पास इंटरमीडिएट और ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। दोस्तों फिर से मेरी बात सुन लीजिएगा, फॉर्म भरने की लास्ट डेट तक आपके पास इंटरमीडिएट कंप्लीट होना चाहिए और ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। क्योंकि आप में से कई सारे लोग बाद में पूछते हैं कि मैंने ट्रिपल सी का पेपर दिया है लेकिन मेरे पास अभी अभी रिजल्ट नहीं आया या अभी सर्टिफिकेट नहीं है, तो वो नहीं दोस्तों, आपको जब भी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उस लास्ट डेट तक भी अगर आपके पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट है तो आप उसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे। और अगर आपके पास लास्ट डेट के बाद का भी एक दिन का भी बात का है तो भी आप एलिजिबल नहीं माने जाएंगे, चाहे आप सारे सारे स्टेप जो है वो क्लियर कर लें। ट्रिपल सी होना बहुत ज़रूरी है। इसमें जो भी आपकी चयन प्रोसेस होता है वो एज इट इज़ जैसा सेम प्रोसेस JUNIOR ASSISTANT का होता है वैसे ही सेम प्रोसेस आपका UPSSSC STENO का भी चयन का होता है। रिटन एग्जाम होगा, एकेडमिक के नंबर जुड़ेंगे, ट्वेल्थ का और ग्रेजुएशन के नंबर जुड़ेंगे। जैसे अगर फर्स्ट डिवीज़न है, सेकंड डिवीज़न है, थर्ड डिवीज़न है, तो उस हिसाब से नंबर जुड़ते हैं। तीस नंबर एकेडमिक के होते हैं आपके। पेपर होता है और रिटन पेपर होता है। रिटन पेपर के में जो लोग क्वालिफाई करते हैं उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। एक पद पे कम से कम दस से बारह लोगों को स्किल टेस्ट में शामिल होने के लिए कॉल किया जाता है। स्किल टेस्ट में आपका टाइपिंग टेस्ट होता है और शॉर्ट हैंड टेस्ट होता है। शॉर्ट हैंड आपका अस्सी अस्सी वर्ड पर मिनट की बोली जाती है, नॉर्मल सी शॉर्ट हैंड बोली जाती है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं बोली जाती है। इंटरव्यू आपका ख़त्म कर दिया गया है, इसलिए इसमें जो लोग भी स्किल टेस्ट पास होंगे उनके रिटर्न में जितने नंबर होंगे उस हिसाब से मेरिट बनेगी और उस पर जो है आपकी सीधी भर्ती, सीधा चयन कर लिया जाएगा। तो जो है आप लोग जो भी स्टेनोग्राफर की तैयारी करते हैं वो अभी से कमर कस लें, अभी से पढ़ाई करना शुरू कर दें। रिटन एग्जाम के लिए आपने JUNIOR ASSISTANT का पेपर देख लिया है, कैसा आया था, कैसा नहीं आया था, तो उस हिसाब से अपनी तैयारी करना शुरू कर दें। Same as it is syllabus जो है वो स्टेनोग्राफर का भी रहेगा। तो ये बढ़िया मौका है आप लोगों के लिए, जो लोग स्टेनो शॉर्ट हैंड की तैयारी करते हैं वो लोग भर दें। इसका एडवर्टीज़मेंट आपको इसी महीने या कोई ये कुछ ही दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा। जनवरी में इसका एडवर्टीज़मेंट आ जाएगा। ये अभी तक की UPSSSC की सबसे बड़ी स्टेनोग्राफर की भर्ती होगी। 800 से 900 पद होने की इसमें संभावना है। बहुत ही महत्वपूर्ण विभाग इसमें शामिल हैं। दोस्तों आप इसके बाद आप में से कई सारे लोगों ने JUNIOR ASSISTANT के कट ऑफ के बारे में पूछा है, तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि JUNIOR ASSISTANT के कट ऑफ के बारे में हम एक पोल क्रिएट कर देंगे, लेकिन अभी नहीं, जब आपकी आंसर की कल आ जाएंगी, कल आपकी आंसर कीज़ जो है आपको UP ट्रिपल एस सी की वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगी, जो वेबसाइट आपको दी गई है उनमें कल आपकी आंसर की अपलोड हो जाएंगी। पहले आप उनसे आंसर्स मिला लीजिएगा, उसके बाद पोल क्रिएट करके आपको उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो JUNIOR ASSISTANT का बता दिया जाएगा। कई सारे लोगों ने आप में असिस्टेंट अकाउंटेंट के बारे में पूछा था, तो आज उसका केस था, अभी उसकी डिटेल नहीं आई है मेरे पास। जैसे ही डिटेल आ जाती है असिस्टेंट अकाउंटेंट के बारे में वैसे ही आप लोगों को सूचित किया जाएगा। चैनल से जुड़े रहिए दोस्तों, वीडियो, वीडियो पसंद आया हो तो शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।